राम और श्याम पार्टनर हैं और प्रॉफिट लॉस शेयर करा करते हैं आपस में फोर टू वन के रेशियो में। उन्होंने मोहन को पार्टनर बनाया एक अप्रैल 2022 को वन थर्ड शेयर के लिए। और ये तय हुआ इनके बीच में कि ये लोग फ्यूचर में प्रॉफिट्स इक्वली शेयर करेंगे। अब जो मोहन है, वो पचास हज़ार रुपये गुडविल लेकर आया अपने वन थर्ड शेयर के लिए। आपसे कहा गया नेसेसरी जनरल एंट्रीज पास करिए in the books of the firm. ठीक है बच्चों, तो ये है आपका क्वेश्चन जिसमें राम और श्याम का पुराना रेशियो आपको गिवन है four is to one, Mohan जो आया है वन थर्ड शेयर के लिए, और इन तीनों का नया रेशियो है इक्वल। मोहन अपने हिस्से की गुडविल लेकर आया है पचास हजार और आपसे कहा गया गुडविल से जुड़ी हुई जनरल एंट्रीज पास करिए। तो वो पास करेंगे बच्चों, लेकिन उससे पहले हमें सेक्रीफाइसिंग रेशियो निकालना होगा पार्टनर्स का, क्योंकि अगर पार्टनर्स का न्यू रेशियो गिवन होता है तो हमें उनके पुराने शेयर में से उनका नया शेयर माइनस करके पुराने पार्टनर का सेक्रीफाइस निकालना होता है, जो हम निकालने जा रहे हैं बच्चों। तो राम का सेक्रीफाइस आएगा उसका पुराना शेयर जो कि फोर बाय फाइव है माइनस उसका नया शेयर जो कि वन बाय थ्री है, ये आ जाएगा सेवन बाय फिफ्टीन। अब बात करें श्याम के सेक्रीफाइस की, तो श्याम का जो पुराना शेयर है वो है केवल वन बाय फाइव और नया शेयर है वन बाय थ्री। जब आप इसके ओल्ड शेयर में से इसका न्यू शेयर माइनस करेंगे तो आप पाएंगे कि श्याम सेक्रीफाइस नहीं गेन कर रहा है, minus two by fifteen. It means he is making a gain not sacrifice. अब क्योंकि ये गेन कर रहा है सेक्रीफाइस नहीं, तो जो भी प्रीमियम मोहन लेकर आया है वो केवल राम को दिया जाएगा, because Ram is the only one जो सेक्रीफाइस कर रहा है। लेकिन हम श्याम को ऐसे नहीं छोड़ेंगे कि उसे ना कुछ दें ना कुछ लें, ऐसा नहीं हो सकता। उसे प्रीमियम फॉर गुडविल तो नहीं मिलेगा, लेकिन उससे भी प्रोपोर्शनेट अमाउंट ऑफ गुडविल लेकर राम को दी जाएगी, क्योंकि राम केवल मोहन के लिए सेक्रीफाइस नहीं कर रहा है, वो श्याम के लिए भी सेक्रीफाइस कर रहा है। तो श्याम को भी कंपनसेट करना पड़ेगा राम को। अब किस अमाउंट से कंपनसेट करना पड़ेगा मैं आपको बता दूं बच्चों। आपको मोहन की गुडविल पता है पचास हजार, आप मोहन की गुडविल की हेल्प से पूरे फर्म की गुडविल निकाल लीजिए।
वो आएगी निकलकर बच्चों मोहन की गुडविल जो कि पचास हजार है इंटू मोहन के शेयर का रेसिप्रोकल जो वन थर्ड था, तो थ्री बाय वन करेंगे तो इससे पूरे फर्म की गुडविल आ गई डेढ़ लाख रुपए। अब पूरे फर्म की गुडविल डेढ़ लाख है तो श्याम डेढ़ लाख इंटू दो बाय पंद्रह अपने गेन के बराबर गुडविल राम को देगा। तो श्याम कंपनसेट करेगा, Shyam must compensate Ram with amount equal to उसका गेन इनटू फर्म की गुडविल जो कि है डेढ़ लाख। तो ये आ जाएगा बच्चों बीस हजार, यानी श्याम कंपनसेट करेगा राम को with amount of rupees twenty thousand. सही है। अब आइए बनाते हैं जर्नल एंट्रीज। तो पहली एंट्री तो प्रीमियम लाने की बनाई जाएगी, जो नया पार्टनर आया है वो प्रीमियम लेकर आया है, उसकी एंट्री बना लेंगे। कैश या बैंक अकाउंट को डेबिट कर दीजिएगा बच्चों, टू प्रीमियम फॉर गुडविल। ये एंट्री होती है प्रीमियम को लाने की। ठीक है बच्चों, क्लियर हो गई मेरी बात। और ये अमाउंट आएगा पचास हजार। अब दूसरी एंट्री में प्रीमियम तो डेबिट होगा ही होगा, साथ के साथ श्याम भी डेबिट होगा, क्योंकि राम को सिर्फ पचास हजार नहीं सत्तर हजार रुपये देने पड़ेंगे, बीस हजार रुपये श्याम देगा, क्योंकि श्याम भी गेन कर रहा है। तो श्याम प्रीमियम तो नहीं लाया, लेकिन अपनी कैपिटल अकाउंट से उतना पैसा निकालकर राम को देगा। ठीक है बच्चों, तो एंट्री बन जाएगी premium for goodwill account debit, Shyam's capital account debit to Ram's capital account, और इस तरह से ये एंट्री बन जाएगी। पहली एंट्री के नरेशन लिखिएगा, being premium for goodwill brought in by Mohan, और अगला लिखिएगा premium distributed and compensation made by Shyam to Ram.
due to his gain. ठीक है बच्चों, premium distributed to Ram and compensation made by Shyam to Ram due to his gain. Narration में जो कर रहे होते हैं बस वही आपको लिखना होता है, इस बात को ध्यान रखिएगा। जो हमने ये क्वेश्चन डिस्कस किया है बच्चों आपसे, this is illustration number 21 of the book TS Grewal, admission of a partner chapter का नाम है, और जो बुक मेरे पास है वो है एडिशन 2022। अब जिस क्वेश्चन को मैं आप लोगों से डिस्कस करने जा रहा हूं बच्चों, ये क्वेश्चन है illustration number 22 of the same book TS Grewal, admission of partner edition 2022। और ये जो क्वेश्चन है ये आपका बोर्ड एग्जाम में भी आ चुका है, ईयर 2000 आई थिंक 19 में आया है, मैं भी कंफर्म करके बताता हूँ बच्चों आप लोगों को। 2018 में आया हुआ है सीबीएसई बोर्ड में। तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से भी ये क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है। आइए डिस्कस करते हैं क्वेश्चन को। आशा और अदिति पार्टनर हैं, प्रॉफिट एंड लॉस शेयर क्या, शेयर किया करते हैं आपस में थ्री इज टू टू के रेशियो में। उन्होंने राघव को पार्टनर बनाया 1/4 शेयर के लिए। तो राघव जो नया पार्टनर है वो 1/4 शेयर के लिए आया है। राघव 6 लाख रुपए कैपिटल लेकर आया है, ठीक है बच्चों, और वो अपने हिस्से की गुडविल कैश लेकर आएगा, बट गुडविल है कितनी, उसे कितनी लानी होगी वो हमें वैल्यू करके निकालनी है। और गुडविल कैसे वैल्यू की जाएगी आइए देखते हैं। क्वेश्चन में लिखा है कि गुडविल जो है वो वैल्यू की जाएगी at 2 years purchase of the average profit of last 4 years, यानी कि पिछले 4 साल का जो भी एवरेज प्रॉफिट आएगा उसका 2 इयर्स परचेज फर्म की गुडविल होगी। ठीक है बच्चों, और पिछले 4 साल के प्रॉफिट इस तरह से दे रखे हैं। पहला साल है 13-14 जिसका प्रॉफिट है 3,50,000। दूसरा साल है आपका 14-15 जिसका प्रॉफिट है 4,75,000। तीसरा ईयर है 15-16 जिसका प्रॉफिट है 670 और चौथा ईयर है 16-17 जिसका प्रॉफिट है 7,45,000। क्लियर बच्चों? उसके अलावा कुछ एडजस्टमेंट्स भी आपको दे रखी हैं जो आपको एवरेज प्रॉफिट निकालते समय ध्यान रखना है। पहली एडजस्टमेंट तो ये है कि मैनेजमेंट कॉस्ट को कवर करने के लिए आपको हर साल में से 56250 डिडक्ट करना है, यानी इन सभी ईयर के प्रॉफिट में से 56250 को डिडक्ट कर दीजिएगा। क्लियर बच्चों? उसके अलावा एक पॉइंट और गिवन है कि जो क्लोजिंग स्टॉक है चौथे साल का, क्योंकि 31 मार्च 2017 में हमारा चौथा साल क्लोज हो रहा है, वो ओवर वैल्यूड है। कितने अमाउंट से? 15,000 रुपए से। तो एक इसकी करेक्शन करनी है।
तो ये जो क्लोजिंग स्टॉक ओवर वैल्यूड है उसको केवल चौथे साल से माइनस करेंगे और जो मैनेजमेंट कॉस्ट है उसको हर एक साल में से माइनस करेंगे। ठीक है बच्चों, तो क्वेश्चन में आपको गुडविल भी निकालनी है, साथ साथ उससे जुड़ी हुई नेसेसरी एंट्रीज पास करनी है कैपिटल और गुडविल से जुड़ी हुई। क्वेश्चन में ये कहा गया है देखिए कि नेसेसरी एंट्रीज पास करिए, लेकिन एंट्रीज पास करने से पहले हमें गुडविल निकालनी होगी और उसको निकालने की वर्किंग बहुत ही क्लियरली शो करनी है। तो आइए मैं आपको वो गुडविल निकाल के दिखाता हूँ बच्चों कैसे निकाली जाएगी। आप चारों साल के प्रॉफिट को लिख लीजिए सबसे पहले बच्चों जो आपको गिवन है। तो पहले साल का प्रॉफिट गिवन है तीन लाख पचास हजार, दूसरे साल का प्रॉफिट गिवन है चार लाख पचहत्तर हजार यानी four lakh seventy five thousand, तीसरे साल का प्रॉफिट गिवन है छह लाख सत्तर हजार और चौथे साल का प्रॉफिट गिवन है seven lakh forty five thousand. Clear बच्चों? अब जो मैनेजमेंट कॉस्ट है उसका पैसा हर एक साल में से माइनस कर दीजिए, क्योंकि कहा गया था कि उसको एनुअली हर साल में से माइनस करना है। वो है five six two five zero, five six two five zero, five six two five zero, five six two five zero. Clear बच्चों? इतना हो गया। अब क्या करना है बच्चों, जो क्लोजिंग स्टॉक ओवर वैल्यूड है वो भी माइनस कर दीजिए, लेकिन ओवर वैल्यूड क्लोजिंग स्टॉक केवल चौथे साल से ही माइनस करिएगा, ठीक है। उसका पहले साल से, दूसरे साल से, तीसरे साल से कोई मतलब नहीं है। अगर ये ओवर वैल्यूड क्लोजिंग स्टॉक है तो माइनस हो रहा है, अगर ये अंडर वैल्यूड क्लोजिंग स्टॉक होता तो प्लस हो जाता है, ध्यान रखिएगा इस बात को। एक बात मैं और यहाँ और बता दूँ बच्चों कि सपोज ये तीसरे साल का क्लोजिंग स्टॉक ओवर वैल्यूड होता तो ये तीसरे साल तो माइनस होता मगर चौथे साल प्लस हो जाता, क्योंकि जो तीसरे साल का क्लोजिंग स्टॉक होगा वो चौथे साल का ओपनिंग स्टॉक बन जाएगा, और क्लोजिंग स्टॉक का ओवर वैल्यूड अगर माइनस होता है तो ओपनिंग स्टॉक का ओवर वैल्यूड प्लस होना चाहिए, मगर माइनस तो होता तीसरे साल, प्लस होता चौथे साल। फिलहाल तो ये चौथे साल का ही क्लोजिंग स्टॉक ओवर वैल्यूड है तो सिर्फ चौथे साल माइनस करेंगे, पांचवा साल है ही नहीं जहां प्लस किया जाए। ठीक है बच्चों, तो आपका एडजस्टेड प्रॉफिट निकल आएगा।
ये दोनों एडजस्टमेंट करने के बाद। तीन पचास में से पचास गए तो दो लाख, सॉरी तीन लाख तीन लाख में छः गए तो दो चौरानवे और दो सौ पचास गए तो दो तिरानवे सात सौ पचास। ये पहले साल का आ गया एडजस्टेड प्रॉफिट। चार पचहत्तर में से पचास गए तो चार पच्चीस, चार पच्चीस में छः गए तो चार उन्नीस चार उन्नीस में से दो सौ पचास गए तो चार अट्ठारह सात सौ पचास। छः सत्तर में से छप्पन गए तो छः चौदह छः चौदह में से दो सौ पचास गए तो छः तेरह सात सौ पचास। ठीक है बच्चों? सात पैंतालीस में से पंद्रह गए तो सात तीस सात तीस में से पचास गए तो छः अस्सी छः अस्सी में से छः गए तो छः चौहत्तर छः चौहत्तर में दो सौ पचास गए तो six seventy three seven fifty. ठीक है बच्चों, ये चारों साल का एडजस्टेड प्रॉफिट आ गया। अब इन चारों साल के एडजस्टेड प्रॉफिट को जोड़ के अपॉन चार करके हम एवरेज प्रॉफिट निकाल लेंगे। तो एवरेज प्रॉफिट निकलेगा two ninety three seven fifty plus four hundred eighteen seven fifty plus six hundred thirteen seven fifty plus six seventy three seven fifty. चारों को जोड़ दीजिए, अपॉन चार कर दीजिए। सात सौ पचास, सात सौ पचास, सात सौ पचास और सात सौ पचास, ये हो गया तीन हज़ार। तीन हज़ार का तीन कैरी हो गया। ठीक है बच्चों, तिरानवे और तीन छियानवे हज़ार, छियानवे और अठारह एक लाख चौदह हज़ार, एक लाख चौदह और तेरह एक लाख सत्ताईस हज़ार, एक लाख सत्ताईस हज़ार और तिहत्तर हज़ार होता है एग्जैक्टली दो लाख। तो दो लाख का ये दो ज़ीरो हो गया, दो कैरी हो गया। ठीक है बच्चों, और दो लाख और दो चार लाख, चार और चार आठ लाख, आठ छः चौदह और छः बीस लाख। तो कुल मिला के टोटल हो गया बीस लाख। बीस लाख में कितने ज़ीरो होंगे बच्चों? बीस के बाद पाँच ज़ीरो। तो इन सबको जोड़ के बीस लाख आ गया बच्चों, ध्यान रखिएगा। अब इस बीस लाख को चार से डिवाइड कर दीजिए, एवरेज प्रॉफिट आ जाएगा पाँच लाख। अब एवरेज प्रॉफिट पाँच लाख है, आपको निकालना है गुडविल, जो कि average profit into two years purchase किया जाएगा। क्वेश्चन में कह रखा था कि गुडविल निकालने के लिए एवरेज प्रॉफिट का टू इयर्स परचेज लेना है। ये आ जाएगा दस लाख। अब दस लाख पूरे फर्म की गुडविल है, ध्यान रखिएगा। और हमें पूरे फर्म की गुडविल की हेल्प से उसके हिस्से की गुडविल निकालनी है जो नया पार्टनर है, जिसका नाम राघव है। तो राघव के हिस्से की गुडविल निकल कर आएगी दस लाख इंटू उसका हिस्सा जो वन फोर्थ है, तो ये निकल कर आएगी बच्चों दो लाख पचास हजार। तो दो लाख पचास हजार is the goodwill of the is the goodwill of Raghav. पूरे फर्म की तो गुडविल दस लाख है। अब आइए बनाते हैं जर्नल एंट्रीज। तो पहली एंट्री जो बनाई जाएगी वो कैपिटल और प्रीमियम लाने की बनाई जाएगी बाय राघव। तो एंट्री बैंक से बनाइएगा बच्चों, बैंक अकाउंट डेबिट करिएगा to Raghav's capital to premium for goodwill account. अब प्रीमियम फॉर गुडविल अकाउंट जो आप लिखेंगे वो ढाई लाख लिखिएगा। राघव की जो कैपिटल देखी थी वो छह लाख है, तो छह लाख और ढाई लाख जोड़कर हो गया बच्चों आठ लाख पचास हजार। अब इस आठ लाख पचास हजार में से जो ढाई लाख रुपए हैं प्रीमियम के, वो बांट दीजिएगा आशा और अदिति को। और सेक्रीफाइस की अगर कोई इंफॉर्मेशन नहीं होती तो ये माना जाता है कि पार्टनर पुराने रेशियो में ही सेक्रीफाइस कर रहे हैं in the favour of new partner. तो हम सेक्रीफाइसिंग रेशियो थ्री टू टू ही ले लेंगे। इसकी नरेशन लिखेगा capital and premium brought in by Raghav, और अगले एंट्री लिखेगा premium for goodwill distributed between Asha and Aditi in their sacrificing ratio. तो एंट्री बनेगी premium for goodwill account debit to Asha's capital account, ठीक है बच्चों, और टू अदितिज कैपिटल अकाउंट। ढाई लाख को जब बांटेंगे टू लाख फिफ्टी थाउजेंड को थ्री इज टू टू में, तो वन फिफ्टी आशा का आ जाएगा और वन लाख अदिति का आ जाएगा। This is one lakh fifty thousand and this is one lakh. Clear बच्चों? और इस तरह से ये हमारा क्वेश्चन कंप्लीट हो जाता है। This was illustration number twenty two of the book TS Grewal, chapter is admission of partner, और ये क्वेश्चन 2018 के बोर्ड में आया हुआ क्वेश्चन है। तो it's a very important question, ठीक है बच्चों। और ऐसा ही क्वेश्चन सीबीएसई सैंपल पेपर 2023 के लिए जो सीबीएसई बोर्ड ने रिलीज किया है उसमें भी दे रखा है, ठीक है बच्चों।